स्वामी जी मेरे ये प्रश्न था हम भगवान की जो जाब करते हैं माला के साथ करते हैं या बिना माला के भी करें तो अधिक समय लगता है भगवत प्राप्ति के लिए कि दोनों का अंतर मुझे समझना है दुबारा बूलो हम जैसे माला जाब करते हुए भगवार की पूला करते है बस मैं समझ गया धन्यवाद बेलकम अब सुनो द्यान से सुनिए शिवजी का मंत्र पारवती मया का मंत्र गनेश जी का मंत्र रुद्राक्ष की माला से जाब करना चाहिए रामजी का मंत्र कृष्ण जी का मंत्र नाराण का मंत्र ये हमें तुलसी की माला से जाब करना चाहिए अब सुनिए तुलसी की माला से रुद्राक्ष की माला से भजन करने का बहुत बड़ा फल होता है थोड़ा नहीं बहुत बड़ा फल होता है एक बिना माला के भजन कर रहे हो तो एक मंत्र का एक ही बार जैसे फल मिलना चाहिए वही मिलेगा लेकिन तुलसी की माला से अगर आप भजन कर रहे हो तो एक बार मंत्र जाप अगर आपने तुलसी की माला से किया तो कम से कम 50 मंत्रों का फल एक बार के जाब से मिलेगा इतना बड़ा फल है इसलिए हमेशा वैशनवाओं को तिलक और माला ये साथ में रखनी चाहिए तिलक लगा के रखो, माला से जाब करो इससे तुमारा कल्यान होगा और जादा जादा माला आसन पे बैठके ही करनी चाहिए ठीक है? रादे रादे दन्यवाद